अच्छा बेटा, ये एक्सरसाइज 2.7 है। इनमें क्वेश्चन तो बहुत सारे हैं, लेकिन शुरू के जो क्वेश्चंस हैं इनके मैंने सिर्फ आपको हिंट दे रखे हैं, ठीक है ना। तो आगे आपने इसको खुद ही सॉल्व करना है। पहला क्वेश्चन है एट की power one upon three, thirty six की power one upon two, eight का मतलब है टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, यानी टू की पावर थ्री बन जाएगी। मैंने डैश लिखा है, यहाँ पे थ्री आएगा और होल पावर वन अपॉन थ्री दे रखी है। ये पावर आपस में कट जाएंगी जो मैंने आगे लिखी है, फिर आपने खुद ही इसको सॉल्व कर देना है। थर्टी सिक्स, सिक्स का स्क्वायर है, यहाँ पे पावर टू आ जाएगी, होल पावर वन अपॉन टू है, ये भी आपस में कट जाएंगे, तो इसका मतलब है टू मल्टीप्लाई बाई सिक्स यानी ट्वेल्व इसका आंसर आ जाएगा। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर टू के ऊपर। क्वेश्चन नंबर टू है सिक्सटी फोर की power minus six, one upon six, minus one upon six. Sixty four के हम फैक्टर बनाएं तो टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू और थर्टी टू टू ज़ा सिक्सटी फोर, यानी टू की पावर सिक्स बनती है। तो ये सिक्स वन अपॉन सिक्स से कट जाएगा, यहाँ पे लिखेंगे तो माइनस वन पावर आ जाएगी, यानी ये बचेगा टू की पावर माइनस वन। अब पावर माइनस में नहीं आनी चाहिए, तो इसको हम अपॉन में ले जाएंगे तो ये बन जाएगा वन अपॉन टू। क्या आंसर आएगा? One upon two. थ्री में देखिए two fifty six upon x का स्क्वायर वन अपॉन टू। अब चूंकि पावर हमें दे रखी है वन अपॉन टू, तो हमने दोनों को स्क्वायर की फॉर्म में लिखना है। टू फिफ्टी सिक्स सिक्सटीन का स्क्वायर है और एक्स तो ऑलरेडी टू का स्क्वायर है, तो पावर, पावर आपस में कट जाएंगी, यानी टू वन अपॉन टू कट जाएगा, सिक्सटीन अपॉन एक्स इसका आंसर आ जाएगा। इसके बाद आइए क्वेश्चन नंबर फोर के ऊपर। फोर में है एटी वन, एक्स की पावर माइनस एट, जेड की power four, whole power one upon four. Eighty one के फैक्टर बनाएं तो ये बनते हैं थ्री थ्री ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, थ्री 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 ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन थ्री ज़ा एटी वन, यानी थ्री की पावर फोर बनेगा। और उसके बाद ये एक्स की पावर माइनस एट था, तो ये इसको हमने ये टू, ये, ये टू फोर से एट होता है, और ये पावर, ये जेड की पावर फोर, यानी सब पावर, सबकी पावर हमने ऊपर ले ली है फोर। थ्री एटी वन का मतलब है थ्री की पावर फोर, और एक्स की पावर माइनस टू का मतलब है एक्स माइनस टू की पावर फोर और जेड फोर। तो ये फोर फोर आपस में पावर कट जाएगी, तो क्या बचेगा? थ्री जेड और, और एक्स स्क्वायर बचेगा माइनस का, उसको हम नीचे ले जाएंगे, तो गोया आंसर हमारे पास क्या आ जाएगा? Three z upon x square. आगे चलिए twenty seven two upon three power eight minus one upon three upon eighteen minus n upon two. Three के फैक्टर क्या बनते हैं? थ्री की पावर थ्री बनती है, थ्री और whole power two upon two n upon three. इसी तरह के एट की एट के फैक्टर क्या बनेंगे? टू की पावर थ्री, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, तो ये थ्री थ्री से कट जाएगा। इसी तरह से अपॉन में देखिए, अपॉन में एटीन है, एटीन जो है नाइन टू ज़ा एटीन होता है, यानी टू और थ्री का स्क्वायर। तो अब इसमें क्या करेंगे, ये तो पावर आपस में कट जाएंगी ऊपर वाली में तो, और नीचे यानी ये थ्री की पावर टू एन बचेगी और टू की पावर माइनस एन बचेगी। अपॉन में ये ये पावर जो minus one n n upon two ये टू के ऊपर भी आ जाएगी और यही पावर थ्री के ऊपर भी आ जाएगी। तो ये पावर आपस में कट जाएंगी। उसके बाद सिर्फ आपने पावर्स को काट देना, सिंप्लीफाई कर देना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स के ऊपर आ जाइए। इसमें p upon p a की पावर p a की पावर q upon में whole power minus q minus p। इसी तरह से बाकी दो टर्म भी हैं। मैंने एक एक टर्म यानी पहले वाली टर्म को मैंने सिंप्लीफाई किया है, बिल्कुल इसी तरह से आपने सेकंड और थर्ड टर्म को भी सिंप्लीफाई कर देना है। कैसे? ए की पावर p upon ए की पावर q, इसमें से हमने माइनस कॉमन निकाल दिया तो ये बन गया माइनस क्यू प्लस पी। इस अब चूँकि माइनस पावर है तो माइनस पावर को प्लस करने के लिए हम इन दोनों को रेसिप्रोकल ले लेंगे यानी उल्टा देंगे, तो ये माइनस का साइन ख़त्म हो जाएगा। अब p को हम a की पावर p को ऊपर लेके आएंगे तो ये बन जाए बन जाएगा a की पावर q minus P, ठीक है। अब q minus P और whole power q plus p है तो ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो ये बन जाएगा a की फार्मूला बन गया ये a square minus b square वाला, यानी q square minus p square. इसी तरह से सेकंड टर्म का बनेगा, सेकंड टर्म का बनेगा r square minus q square और थर्ड टर्म का बनेगा p square minus r square. सब पावर ऐड हो जाएंगी, q square minus p square और सेकंड टर्म आएगी r square minus q square और इसके बाद की टर्म आएगी p square minus r square. तो ये सब आपस में पावर कट जाएंगी, सारे p square q square r square आधे प्लस आधे माइनस सारे कट जाएंगे, तो पावर ज़ीरो यानी वन इसका आंसर आ जाएगा।